देखो जी जेकर मैं Canada दी गल करला Canada जानवास ते बड़ी बेसिक रिक्वार्मेंट है कि थोटी बार्वी कीत्ती हुनी चाहिए या ग्रैजूशन कीत्ती हुनी चाहिए ते नाल लाल थोटे आयल स्वेट छे बैंड हर एक मट्यूल चाहिए कोई भी एप्लिकेशन जेकर Canada दी हगी है ओधी रीट दी हटी हुन दी SOP बच्चे SOP अपनी आप त्यार कर रहे है जड़े आप एप्लिकेंट ने जिने बार्वी कीत्ती है या ग्रैजूशन कीत्ती है या ओ स्टाफ उना थी SOP त्यार कर दा पहा है जिनू आपनू तजरुबा ही है नी कि फाइल नू लाई दी के में है फिर तो तो रिजेक्शन आनी है नी साड़ी पॉलिसी किया कि जे वीजा नहीं लग गया ESS थोटे को रपिया भी चार्ज नहीं करेंगा तुसी पैसे उस दिन देने जिस दन थोटा वीजा लग गया जैन्वरी दोज और चोवी इंटेक तो यूके डिपेंडेंट केसे नू लेना बाद गया तो जिनने बच्चे यूके जान दे सिके जिनने मैरेट कपल सिके यूके जान दे सिके अपने परवार ना या अपने स्पाउट था Garden जा रहे है जिर्फ ओह ही अपने स्पाउस या डिपेंडेंट सुन सब्सक्राइब सब तो परला बोट-बोट स्वागत है जगबनी टीवी थैंक ए सोमा जी जगबनी टीवी देख रही सारी दर्शकानों मेरे वल्लो थे एसस दी पूरी टीम वल्लो प्यार परी सासरीकाल सबतों पहला बच्चे जड़े विद्यार्थी ने स्टुडेंट्स जादा होड़ है कि ओ फटाफट पॉंचन केंड़ा स्वाल ही है कि केंड़ा जान दे लई की कुछ प्रोसेस है गया और की में रिफ्यूजल जड़ी बहुत बड़ा स्वाल है कि रिफ्यूजल आये या ग्राइजूशन कीती हुँ चाहिए है ते नालाल थोटे आयल्स वेट 6 बैंड हर एक मड्यूल चाहिए है एंड जे मैं कंपैरिजन करला है दोजार ते जड़ा सरनमा साल चड़या आप मई दे मिनने चे बैठे हैं ते जे मैं E.S.S. ग्लोबल दी काल करला है तकरीबन आप एस साल विच हजे तक 800 के वीजे कानड़ा दे ले चुके हैं कि एस साल बहुत वधिया रिजल्ट्स कानड़ा दे आन दे पए हैं जे वीजाज आ रहे हैं ते विच मारी मोटी रिफ्यूजल्स भी आन दिया है एंड परेशानी या हरानी ओदो हुं दी है जदो लाई किता हुंदा साथे को अपनी रिफ्यूजल लेके आन दे है ओदो हरानी हुं दी है कि बई चंगी पली प्रोफाइल हों दे बावजूद जिते कैनड़ा इस साल इनने वधिया रिजल्ट्स दिन्दा पया इनने ज्यादा वीजे आ रहे हैं एंड चंगी पली प्रोफ अटिय। को फुम्हाल आपते कि प्रोफाइल हों दे बावजूद रिफ्यूजल आजन्दी आजन्दी है और जिकार चाहिएं था कि रिफ्यूजल जड़ रिजड़ा हुं दे है देनल बंदा खड़ा हुन दा कोई भी एप्लिकेशन जेकर कैनड़ा थी हाई और राई प् होने देखन वाली गाला कि SOP बना कॉन रहा जड़े बच्चे ने बार्मी किती है रिसेंटली अपने स्टडी ग्राइजिशन भावे किती है पूरी किती है कि वो अपनी SOP ओ बंदा बनांदा पया कई कंसल्टेंट एहोजे भी मार्केट चे है गिए जिनना ने अपने स्टाफ हायर किते है बंदे हायर किते है जिनने एजुकेशनिस ने कि जनने रिसेंटली अपने स्टडी पूरी किती है माड़ा मोटा इंग्लिश वदिया है गिया उन्ना को लो अपनी SOP इस्तियार करवा जिनने आप एपलिकेट ने जिनने बार्वें किती है ग्रैजुशन किती है या ओ स्टाफ उनना थी SOP त्यार करदा पर जिननों आपनों तजरुबा ही है नी कि फाइल नू लाई दी के में है फिर तो तो रिजेक्शन आनी है उते लाजमी है रिजेक्शन बन दी एक स्वा या जान्दा जोना वीजा लग जान्दा है इस पर थोड़ा रहा चरना पाऊना बिल्कुल जी ESS Global बच ए रित्ती है कि जेकर बच्चा ESS Global दे कोलो आकर अपना वीजा अपलाई करदा जेकर बच्चे दा वीजा नहीं लगदा बच्चे दा पैसे पको कोई नुकसान नहीं होना क्योंकि अपका विलीव उस चीज से कर दे है कि जदो अपका किसे क सकोट कोई चीज लांड गए है जदो अपना वीजा अपलाई करंदे ले जे वीजा ओधे हाथे चे आ गया, पैसे देने ओधो ही बंद देया, जे वीजा लगया नहीं, उपरो लखार पे खराब कर ले, फिर ओ, समझ नहीं आया ना कि कारोबर किस त्रीक करता हो गया, कि एजेंट ने अपना टेट दा पार लेया, बट बच्चे दा वीजा पर तुहादे इमिग्रेशन चाहिए हो जे की खास गाला कि वीजा रिफ्यार्थिस पटाफट तुहादे को लान, क्योंकि हर बंदे ने अपना काम करना, हर सुडेंट ने अपना बढ़े आप वचारना कि उन्ने कित्थो अपना अप्लाई करना, मेरी हमेशा हर सुडेंट जड़ तुह किसे भी बंदे को लो वीजा अपलाई करन जा रहे हो, उस बंदे बारे अपने रिसर्च जरूर करो, उस कंपनी बारे अपने रिसर्च जरूर करो, कि यो कंपनी किड़ी पुरानी है किया, उस कंपनी दा एक्स्पीरियंस किनना है गा, उस कंपनी ने किनने के वीजे लवाए है किया, उन्हादी रिसर्च जरूर करो, फिर जितो मर्दी अपना वीजा अपलाई करो. एक गला है यूके, एस्ट्रेलिया भी है जो स्टुडेंट्स बहुत ओना है ने कि अस्ट्रेलिया जान है, उज़े विजे अचल कुछ इंफोमेशन सब्सक्राइग है, उज़े इंपक्त की जड़ायो सपएगा वीजे दोथे या स्टुडेंट्स उत्यूट्स एक या परवार नाल या अपने स्पाउस ना जान दे सेगे, उन्ना दली सप्तमबर इंटेक लास्ट मौका हैगा, कठे जान वास्ते, आन वाले जन्वरी दो जार चोवी इंटेक तो जेकर बच्चे नी यूके जाना, ओ कल ला जाओगा, ओधा डिपेंडेंट नाल नहीं जा सकता, तो एप्लिकेशन्स लेनिया बंद कर रहे हैं, एह हमेशा, जे मैं गुरिंदर पाजी दी गलवी कर लाँ, पर जी हमेशा एक चीज कहन दे से कि तेने कंट्री हैं गिया, UK, Canada, Australia, जे एक कंट्री डाउन है, दो कंट्री डाउन है, तीजी कंट्री दा टाइम हुंदा उपर एंड ये कर UK देखा, पिछले मैं हमेशा, मैं कई पर लास्ट शोच चे भी क्या सिगा, कि UK था वबल होन फटन वाला, एंड फाइनली ओन यूज आगी, बिकास UK कंसिस्टेंट्स दीगा लास्ट दो तेन साल तो इन तरम्स अफ नंबर अफ ग्रांट्स देवेच, Australia, पोस् जुरू हो रहा है, उनना बच्चे ने जिननते अपलाई करना, एंड एथे कैनड़ा कंसिस्टेंट है, जेकर मैं दे लास्ट टू-त्री एर्स देखा है, एस साल देखा, कैनड़ा रिजल्ट बड़े वधिया आने शुरू होगे, सब इची से क्लियर कट इंडिकेशन की आ बच्चे ने भी आपना, पास पाउश्ट टी गाल कर लिया, एंड कैनड़ा ओं कंट्री है, मैं देखे लास्ट टी पर जाल करना, कि ए लिख यह नहीं चीआ कि बच्चे नाल नहीं जा सकथा, बट नौर्थ इंडिया तो रेस्रिक्शन सी घ्या कि इस पाउश्ट नहीं ज चाहूं देने, जिना दू इंटरस्ट है कि ऐसी यूके देवी जाये ते, फिर उ किस तरह फिर हुन अप्लाई कर सकते हैं, जिसमसे कह रहे हो कि स्टंबर तक हुन जड़िया इन टेक कर सकते हैं, यूके बंद नहीं हो रहा है, ना जयन चौभी तो बंद होगा, बट उनना ब जनवरी इंटेक ची अप्लाई करोगे, थोड़ा स्पाउस थांडर नाल अकंपनी नहीं कर पाएगा, सिर्फ ए चेंज यूके वेचे है किया, जिस तरह जड़ जाना है उसी दुराने अप्लाई होनगी या उस तो बाद अगर बच्चा दो साल उते रह भी रहा है, उस तो जनवरी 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 जड़े की पैसा इनने पैसे वाले नहीं होंदे हना पर वो शिकार हो जांदे नहीं तो उना बारे कुछ दसों अलब की स्टुडेंट्स थोड़े जे अवेर हो जान उस चीज ते और सई करें लुगिए। वह कि एमिग्रेशन कंपनी नू जड़ाय अवरे लूफ जड़ायों उना तक ही पांचन थोड़ी गालतना मनुट लास्ट वी क्लाइन टेक आफिस चाहे से ओना याद आगे बच्चा सीगा उनने बार्मेगी की तो जार बाई बच्चा सीगा उनने बार्म गगाति के छीपन नाल जेड़े के छेड़े कार्वावारे कथी ही। गुशे नमबर में 30-0 % गात्व बाली है। गाते कि छेड़े पयाएं और तो इस वेखे लिए आधे प्रोफाइल गाया। वोदे फ्रेंड्स ते मकावल है कि ते वदिया प्रोफाइल मेरे बच्चे दिया है, ते बैन भी वदिया है कि ते नंबर वदिया भी सेगे, बट इधी किसमत खराब है कि अगा समझ नहीं आया, कि भई चंगे पली प्रोफाइल सेगी, जो एने नॉनमेटरिकल केती सेगी, जो कोर्स एने लेया, और यो कोर्से दे फ्रेंड ने लेया, जो कॉलेज एधा सीगा, सेम कॉलेज सीगा, सब कुछ सेम होंते, बाववदूद एधा विजा रिफ्यूज होया, सो एह होन एह जीडी चीज है ना, एह बच्चे रिलेट कर पानगे, बिकॉस एह बहुत सारे जिए प्रफाइल अल्मोस ऐइधाल सेम हों दिया, बट चार बच्चे कठ्था विजा अप्लाई कर दे दोनु विजा मेल दोधी रिजेक्शन आ जन दिया, जिवे में गल्स तार किती सगी, एह जाड पॉंट है, मेंपॉंट एह, है मेंपॉंट एह, है है जाड पॉंट ए विजा मेरा ओदे सेरती हाना, बिकास एसोपी थोड़ी एप्लिकेशन दी रीड दी हड़ी है, एप्लिकेशन उस बंदे को बनवाओ, मतब एसोपी तुहीं जित्थो अपना विजा अपलाई कर रहे हो, एसोपी उस कंपनी न त्यार करना, जोदो भी तुसी कैसे भी कंसल् आजिं कर सकते हैं, जोब बच्चा है कनाड़ा वच पडान ली गया, वे एस साल वेच जड़ा लास्ट यह रोल इंपलिमेंट किता सिगा, कि बच्चेन उनु फुल टाम कम दी परमिशन है, वेजे भी बच्चेन उनु डूरिंग स्टड़ी पॉल तुल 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 वर्क परमिट मिलता हैगा, एंड कैनड़ा, मतलब अपाइ सोपी गाल करते हैं, मैं एक पॉइंट कहना पोल गया, मोस्टली जदो बच्चे साथे को रिफ्यूजर लाके आंदे है, उननादी सोपी ते एक को चीज लिखी हुंती है, कि मैं कैनड़ा जाना, मैं आ कॉलेज आवला कोर्स करोंगा, आवला कोर्स करके वापस इंडिया आके मैं आ कम करोंगा, एंड कंपैरिशन जदे मैं गल करना, ए एस इस दी, साधी किसे भी सोपी चे ए नहीं लिखिया हम था कि मैं वापस इंडिया आओंगा, उद एक रीजन है, रीजन किया, Canadian Government, Canadian सरकार आप कहन आओ, पढ़ो, काम करो, ते सैटल हो जो, जो तो गवर्मेंट में नो कहन दी पर यह थे आके पढ़न तो बाद उसे काम करके सैटल हो जो, दन मैं SOP ते क्यों लिखा कि मैं वापस इंडिया हो ना, यह बड़ी इंपोर्टेंट सीचा है, जड़ी कई लोग मिस कर दे, कई बच्चे ते मिस कर जनते हैं, वाबो शुक्रियत माम जानकरी सांजी करंदी, सो बहुत ही अच्छे पॉइंट्स जड़े ने उना विधियार् जिते स्टूडेंट्स जड़े ने ओहु एथे आ सक देने और रफ्यूजल जड़े निराश हो चुके ने उन्हां लई वी पूरी जड़ा है, पुरा अच्छा राह है, एसस ग्लोबल और तमाम जानकरी सांजी किती है, और तुहानू एह एपिसोड़न की ददा लगा, सान झाल आएवान की ञूरी जी keeper है, लगा अच्छाण जा feltराई वीज़न कीजय है, और शया है।